हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी जो है बनारस में, उसकी बात करने वाले हैं। जो बहुत छात्र परेशान हैं उसको परेशानी को दूर करने के लिए हम आगे आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं Bsc 3rd year वालों के लिए Chemistry के तीन पेपर हैं वो एक साथ पूछे जाएंगे, जिसमें से एक लॉन्ग आपका बनेगा। देखिए बनेंगे से आपको, मैं आपको बता रहा हूं, आपको डरना नहीं है। डरने की बात क्या है, जैसे कि बहुत सारे कि यार एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपसे तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे लॉन्ग में। जब तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें से आपको केवल एक करना होगा। क्या करना होगा भाई, उसमें से केवल एक करना होगा। और इसी प्रकार से मैं आपको बता दूं, लगभग में आपको देखिए जो पूछे जाएंगे तो सात से आठ क्वेश्चन या आठ से सात क्वेश्चन जो भी पूछे जाएंगे उसमें से तीन से चार क्वेश्चन आपको शॉर्ट में करने होंगे और बाकी जो अति लघु उत्तर आते आते हैं वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, या फिर आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन आते हैं तो उसके ऊपर डिपेंड करता है, ये फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो डरना नहीं है, एग्जाम में क्या पूछने वाला है मैं आपको बताने वाला हूं। सिर्फ इस वीडियो को बाहर कुछ और नहीं आने वाला है, जो आपको बता रहा हूं इन क्वेश्चनों को याद करना है, बाकी आप पढ़ो या मत पढ़ो फर्क नहीं पड़ता यार, लेकिन सब यहीं से मिल जाएगा आपको, चिंता करने की जरूरत नहीं है। पूरा एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर बनाया है, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा एग्जाम में, सच बता रहा हूं आपको। बस इसको पढ़ना है, अच्छे तरीके से याद कर लेना, रट लेना है, जो भी कहूं वो करना है। और हाँ, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना है महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, और अपने व्हाट्सएप स्टेटस को इस वीडियो का लिंक को लगाना है प्लीज यार, इतना तो हेल्प बनता है, ठीक है। तो फटाफट देख लेते हैं Chemistry के first paper, second paper, third paper, तीनों में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। बहुत कम क्वेश्चन दिए हैं, इन क्वेश्चनों को याद करना है, बाकी कुछ मत करना, बाकी कुछ भी याद मत करना तो भी आपको अच्छे नंबर से पास हो जाओगे। और बताओ, देखो पहला क्वेश्चन आपको balance bond theory is most important. आप यदि 3rd year में है तो बैलेंस बॉन्ड थ्योरी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसकी लिमिटेशन, इसकी सीमाओं को याद करना ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आप क्रिस्टलीय फॉल्ट जिसे कहते हैं फील्ड थ्योरी जिसे बोला जाता है, जिसे हम सीएफटी कहते हैं, तो सीएफटी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको भी याद करेंगे। साथ ही साथ एलएस ह्यूमन, देखिए एलएस जो क्लोपिंग होता है ये देखिए एक में जेजे ह्यूमन होता है, ये जेजे जैसे क्लोपिंग होता है, लेकिन आपके विद्यापीठ यूनिवर्सिटी के अंदर जेजे नहीं दे रखा है, ठीक है। आपके अंदर एल और एस युग्मन आपको देखना है, क्लोपिंग देखना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो आपको एल एस युग्मन ही देखना है, इसको याद करना है, बाकी जेजे को याद नहीं करना है। एल एस युग्मन आपकी यूनिवर्सिटी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। जैसे कि और जो बरेली यूनिवर्सिटी है उसके लिए एल, देखिए एल एस और जेजे दोनों है, लेकिन मैं केवल यहां महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूं, तो बस वो ध्यान दीजिए, बाकी हमें किसी से कोई मतलब नहीं है कौन सी यूनिवर्सिटी क्या कर रही है भाई, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन हाँ, जो छात्र ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है उनकी पीडीएफ BA Bsc BCom सबकी प्रोवाइड करा रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। यहां बात करने वाले हैं, उसके बाद में आप कुछ भी क्वेश्चन को नहीं देखेंगे, जो बॉक्स में बंद है उन क्वेश्चनों को ध्यान देना है, बाकी किसी की ओर नहीं देखना है। तो हाँ, आपने दोनों पे टिक लगा लिया, ठीक। उसके बाद में आपको देखना है, जिसे हम कहते हैं ऑर्गेनो मेटिकल कंपाउंड, जिसे हम कार्बन धात्विक यौगिक के नाम से जानते हैं, तो आपको इसको याद कर लेना है। कार्बन लिथियम कंपाउंड, देखिए मैं आपको बता दूं आपके यूनिवर्सिटी के अंदर दो कंपाउंड जरूरी है। कौन कौन से? आप कहोगे कार्बन लिथियम कंपाउंड बनाने की विधि, एक पूछ लेगा कार्बन मैग्नीशियम एमजी बनाने की विधि, इन दो में से एक पूछेगा। आपके सिलेबस में जो दे रखे हैं वो दो दे रखे हैं, दो कंपाउंड दे रखे हैं, एक कार्बन लिथियम दे रखा है, एक कार्बन मैग्नीशियम दे रखा है, तो इन दो में से एक पूछा जाएगा, आप इन दोनों को याद कर लीजिए। ठीक, जितने थोड़ी बदलाव होगा, ज्यादा चेंजेस नहीं है इन दोनों में, आंसर में थोड़ा थोड़ा बदलाव है, उससे फर्क नहीं पड़ता। हमें क्या करना है यार, हमें याद करना है और अच्छे नंबर से पास होना है, बाकी कुछ नहीं। फास्फोजीन बनाने की विधि, उनका यूज कैसे किया जाता है, वो सब कुछ देखेंगे, उनके प्रॉपर्टीज के बारे में भी याद करेंगे। फास्फोजीन, समझ रहे हैं मेरी बात को? ठीक, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आपके लिए ठीक रहेगा, ये सिलेक्शन रूल्स, स्पिन ये वाला देखिए, चक्रीय वर्ण नियम, इसको याद कर लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए, ठीक है, इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप नीचे जाएंगे और डीडी संकरण जिसे बोलते हैं, डीडी संक्रमण टिक लगाएंगे और डी वन से लेकर डी नाइन तक के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास विथ डायग्राम के साथ आप याद करेंगे। ठीक, समझ में आ रहा? आपके गैस पेपर, आपके बुक नोट्स जिसमें भी है उसमें आपको टिक लगा लेना है। जिससे भी तैयारी कर रहे हैं, आप गैस पेपर से भी तैयारी कर रहे हैं तो उस पर टिक लगा लो, बाकी कुछ और याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। उसके बाद में देखिए फ़र्स्ट पेपर की बात कर रहा हूं, फ़र्स्ट पेपर में आप स्पेक्ट्रम केमिकल सीरीज को याद करेंगे, ठीक, इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे टिक लगाना है, वो है hard and soft acid and base, जिसे कहते हैं H S A B, most important है, ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाएगा आपसे पक्का, इसको आप याद करेंगे। समझ में आ रहा है मेरी बात को? सभी लोग समझ रहे हैं? ठीक। उसके बाद में आप नीचे जाएंगे और देखिए हीमोग्लोबिन, आपसे हीमोग्लोबिन वायोग्लोबिन कुछ भी पूछ सकता है, लेकिन हीमोग्लोबिन को आप याद करिए। हीमोग्लोबिन के अलावा आपको वायोग्लोबिन वगैरह और कुछ दे रखा है तो उसको भी याद कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, इसको आप याद करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, देखिए जिसे हम कहते हैं अक्रिय गैस के नियम, समझ रहे हो, जिसे 18 इलेक्ट्रॉन रूल के नाम से जाना जाता है, ई ए एन नियम, जो सीमाएं, एक ही पूरा ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये एक क्वेश्चन होता है, समझ रहे हो, और ये क्वेश्चन 100% आपके एग्जाम में बनेगा, चाहे आपका अति में बने या लॉन्ग में, पक्का बनने वाला है, समझ में आ रहा है? ठीक। उसके बाद में इस चैप्टर में हम कुछ और नहीं देखेंगे, इस चैप्टर में हम कुछ और नहीं देखेंगे, मतलब कि इस इसमें राइन एसिड देख सकते हो, लेकिन राइन एसिड आपके सिलेबस में नहीं दे रखा है, शायद नहीं दे रखा है, आप चाहते तो पढ़ लीजिए, यदि हो तो पढ़ लेना, नहीं तो इसको छोड़ देना, मेरे हिसाब से छोड़ो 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 भाई, इसको छोड़ दो। नेक्स्ट पेपर पे आ जाएंगे Bsc 3rd year वालों, Chemistry के सेकंड पेपर पर, और Chemistry के सेकंड पेपर में क्या क्या याद कर रहे हैं आपको, टिक लगाओ फटाफट, बुक खोलो, खोल ली? नहीं खोली है? चलो खोलो फटाफट, खोल ली, चलो अब स्टार्टिंग फटाफट करते हैं भाई। पहला क्वेश्चन पर आप टिक लगाएंगे, पिरोल और पेरिडीन बनाने की विधि, गुण, प्रॉपर्टीज, इन सबको देखेंगे। समझ में आ गया? आ गया समझ में? चलो ठीक है। जो क्योंकि फाइव चक्रीय यौगिक, और सिक्स चक्रीय यौगिक जो होते हैं उन दोनों को कंपाउंडों को बहुत जरूरी है, यहां से बनता है एग्जाम क्वेश्चन। तो ये पूछ लेता है कि सिक्स चक्रीय यौगिक कौन से होते हैं, तो आप कहोगे पिरिडीन होता है, और फाइव चक्रीय यौगिक कौन सा होता है, तो आपको कहोगे पिरोल होता है। तो इनके दोनों को कॉन्सेप्ट को आप देखेंगे, याद करेंगे, पूरा बनाने की विधि वगैरह पूरा मेथड याद करेंगे। उसके बाद में आता है ओसोजोन, ओसोजोन बनाने की विधि, इस पे आप टिक लगाएंगे फटाफट। ओसोजोन बनाने की विधि लगाओ, लगा दो फटाफट, फॉर्मेशन बताएंगे किस प्रकार से होता है। उसके बाद में देखिए मैंने अभी आपको ये ऊपर बता रखा है कार्बन लिथियम, या तो आपसे पूछा जाएगा यदि आपके फ़र्स्ट पेपर में कार्बन लिथियम यौगिक नहीं है फ़र्स्ट पेपर में, याद रखिए, तो आपको सेकंड पेपर में मिल जाएगा। सेकंड पेपर में आपको मिल जाएगा। फ़र्स्ट पेपर में यदि नहीं मिला कार्बन लिथियम और कार्बन मैग्नीशियम, इन दो में से एक पूछा जाएगा, मैंने आपसे कहा, तो यदि आपको फ़र्स्ट पेपर में नहीं मिला तो सेकंड पेपर में मिल जाएगा। और देखिए कार्बन धात्विक यौगिक मैं फ़र्स्ट पेपर में बता चुका हूं, फ़र्स्ट पेपर में यदि नहीं है आपके तो सेकंड पेपर में टिक लगा लेना, जैसे ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाने की विधि, और ये सेकंड पेपर में नहीं मिलेगा आपको, फ़र्स्ट पेपर में मिलेगा देखने को लिए, ठीक है। और ये आपको सेकंड पेपर मिलेगा कार्बन लिथियम और कार्बन धात्विक, ठीक है, कार्बन मैग्नीशियम, ठीक, कार्बन मैग्नीशियम कंपाउंड बनाने की विधि और कार्बन लिथियम कंपाउंड बनाने की विधि, ये दोनों देख लेना, ठीक है। उसके बाद में आपसे पूछा जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, बहुलीकरण क्या होता है, पॉलीमराइजेशन जिसे बोलते हैं। इसके दो टाइप के होते हैं, एक होता है योगात्मक, एक होता है संघनन बहुलीकरण। इन दोनों को आपको याद करेंगे, मोस्ट Important question एग्जाम के लिए, समझ लो। इसके अलावा कुछ याद मत करना, मैं आपसे बोल रहा हूं तो भी आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है, सच बता रहा हूं, आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट ग्लूकोज का रिंग स्ट्रक्चर देख लेना, ठीक। लैक्टिक्स, हम देखिए लैक्टोज की संरचना देख लेना है और सुक्रोज की संरचना देख लेना है, इनके गुण प्रॉपर्टीज के बारे में थोड़ा थोड़ा याद कर लेना। ज्यादा पढ़ोगे नहीं यार, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, थोड़ा थोड़ा पढ़ लोगे, इतना ही पढ़ा होगा तुमने अब तक, सब कुछ मुझे पता है, आपको सब कुछ याद होगा, बस थोड़ा थोड़ा देखना है। मेरी बस थोड़ी हेल्प चाहिए तो मैंने आपको पूरी हेल्प कर दी, बस इतना याद करो। यदि आपको आपके पेपर में नाइलॉन सिक्स बाई सिक्स है आपके सब्जेक्ट में, यदि मिल जाए तो याद इसको लगा लेना टिक, वरना छोड़ देना इसको, ठीक है, मैं बोल रहा हूं वरना छोड़ देना। सल्फागुएडिनिन बनाने की विधि आपके सिलेबस में हो, आपके बुक में हो, नोट्स में, तो कर लेना, वरना इसको भी छोड़ देना। इसको याद कर लेना सौ परसेंट। जो जो देखिए नीले कलर में बॉक्स में बनता है उसको तो सौ परसेंट याद करना है, जो मैं बता रहा हूं। यदि ये मिल जाए आपको सल्फागुएडिनिन बनाने की विधि आपके गेस पेपर में दे रखी है तो इसको याद कर लेना। इसको देखिए अमीनो एसिड बनाने की विधि मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप याद करेंगे। और ये देखिए ये बहुत ज्यादा, और बाकी आईआर स्पेक्ट्रम ये सब आपका चैप्टर से काट दिया गया है, जो 25% सिलेबस था उससे जो काट दिया गया है वो सब छोड़ के मैं आपको बता रहा हूं। उसके बाद में देखिए एनएमआर स्पेक्ट्रम होता है, उसका स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में देखेंगे, ठीक है, स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में देखेंगे, एनएम कह सकते हैं, एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसका पूरा वर्णन आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप आ जाएंगे, देखिए आईआर स्पेक्ट्रम सब कुछ काट रखा है। देखिए न्यूक्लिक एसिड के बारे में याद करेंगे, न्यूक्लिक एसिड उनके घटक के बारे में पूरा सब न्यूक्लिक एसिड पढ़ोगे तो न्यूक्लिक एसिड के घटक भी याद कर लोगे वहीं की वहीं, कुछ और ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्रोटीन के बारे में पढ़ोगे, प्रोटीन स्ट्रक्चर वगैरह, तो सब प्रोटीन के पूरी फुल फॉर्म देख लोगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अमीनो एसिड मैं ऊपर बता चुका हूं, अभी अमीनो अम्ल बताया था मैंने ऊपर, तो जरूरत नहीं है यहाँ देखने की, टिक लगा लेना फिर भी, ठीक है। साबुनीकरण आप याद करेंगे, आयोडीनीकरण याद करेंगे, तेल का अम्लमान याद करेंगे, उसके बाद में और कह सकते हैं तेलों का हाइड्रोजनीकरण किस प्रकार से होता है ये याद करेंगे। आपके सामने सब कुछ दे रखा है, आप इन क्वेश्चनों को देखिए, एसिड वैल्यू ऑफ ऑयल, ठीक है, ये सब कुछ देखेंगे, आयोडीन और वैल्यू वगैरह सब कुछ इनको याद करेंगे, ठीक, समझ में आ गया। टिक लगा लिया आपने, लगा लिया बुक में, गैस पेपर में, नोट्स में, जिससे भी आप तैयारी कर रहे हैं, मुझे पता है हमने लगा लिया। अब इसके 3rd Paper को ओपन कर लीजिए, फटाफट करो, फटाफट 3rd Paper उठाओ। हाँ, 3rd Paper में क्या क्या याद करना है 2021 के एग्जाम के लिए, जो आपका आने वाला एग्जाम अभी हाल ही में जुलाई में होने वाला है, क्या क्या याद करोगे मेरे दोस्त? तो मेरा दोस्तों बताऊं क्या क्या याद करना है। पहला तो श्रोडिंगर जो वेव समीकरण है, जिसे हम तरंग समीकरण कहते हैं, तरंग समीकरण, श्रोडिंगर तरंग समीकरण के नाम से जानते हैं, उसको आप याद करेंगे, ठीक है, ये वेव इक्वेशन होती है। उसके बाद में आपको इसको देखिए साई और साई में महत्व हो आपके वो हो तो दे याद कर लेना, वरना कोई जरूरत नहीं है, लेकिन ये आप याद जरूर करेंगे इसको। इसके साथ ये भी महत्व को याद करो क्योंकि इस क्वेश्चन बनता है पूरा। और डी ब्रॉगली समीकरण सिद्धांत जिसे कहते हैं, डी ब्रॉगली सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद करेंगे। फटाफट लगाओ डी ब्रॉगली सिद्धांत थ्योरी, मोस्ट इंपोर्टेंट। उसके बाद में एमओ टू थ्योरी, एमओ टू जानते हो, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी जिसे कहते हैं, उसको ऑक्सीजन के डायग्राम सहित आपको बॉन्ड ऑर्डर पूरा निकालना है, आपको पूरा और निकालना है, समझ रहे हो, ठीक। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे टिक लगाएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, बस ये याद रखिए, जो जो कह रहा हूं उतना याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कॉम्पटन इफेक्ट क्या होता है, इसको फटाक से लगाइए, फटाफट इस पे लगाइए। हाइड्रोजन ऑर्बिटल्स को लगाइए टिक, फटाफट लगा दो। और बोहर थ्योरी और लिमिटेशन, उसकी, उसकी सीमाओं के बारे में, बोहर का सिद्धांत क्या था, उसकी सीमाएं क्या थी, ये लगाएंगे। फटाफट लगा लो भाई, फटाफट। जो छात्र परेशान है, परेशानी को दूर करने के लिए सूरज राज आ गया है। हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम देंगे, हर प्रॉब्लम, कभी आप तक प्रॉब्लम को आने नहीं देंगे, उससे पहले हमसे टकराना होगा उस प्रॉब्लम को, ठीक है ना, समझ रहे हो मेरी बात को। कोई भी प्रॉब्लम आती है आपकी लाइफ में ना, तो उससे पहले हमें, हमें सामने कर दो यार, हम, हम लड़ लेंगे उससे, ठीक है, समझ रहे हो ना। कोई प्रॉब्लम आती है तो हम लड़ लेंगे उस प्रॉब्लम से आपके, तुम पीछे रहो, हम अगले हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखो, यहां आपको क्या करना है, दो ध्रुव आघूर्ण, इसको याद करेंगे। संक्रमण याद करेंगे, एसपी संकरण, एसपी टू वो है हाइब्रिडाइजेशन होता है, उसको याद करेंगे, SP, SP two, SP three, SP four, ये वाला सब कुछ, ठीक है। वो छह सात प्रकार के होते हैं आपके, आपके जब 3rd year में हो तो सात प्रकार के होते हैं, 1st year में हो तो तीन प्रकार को आपको दिखाने के मिलते हैं, पढ़ने के लिए मिलते हैं, आपको छह सात प्रकार के यहाँ देखने को मिलेंगे, वो पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद में आता है प्रेरित, देखिए याद रखिए प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण, इसको याद करेंगे, ठीक है, इंडोक डिपोल मोमेंट्स, ठीक है, इसको आप याद करेंगे। उसके बाद में आता है बल नियतांक, बल नियतांक को याद करेंगे, ठीक, बल नियतांक याद रखिए।
उसके बाद में आता परासरण दाब मापने की विधि किस प्रकार से होती है, इसको याद करेंगे, ठीक है। क्वांटम दक्षता ये नहीं आती है, क्वांटम संख्या याद कर लेना, यदि हो तो, हो तो आपके बुक नोट्स में यदि हो लिखवाई हो सर ने तो इसको याद कर लेना, वरना इसको छोड़ देना। मैं तो सीधे कह रहा हूं है तो करना याद, और नहीं है तो परेशान मत होना कि फोन करो कि सर ये तो नहीं मिल रहा मुझे, नहीं मिल रहा तो कोई बात नहीं, छोड़ देना। यदि है तो पक्का ये सौ परसेंट आप याद करेंगे। कृष्ण का विकिरण जिसे ब्लैक बॉडी रिडक्शन कहता है, इसको याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइंस्टीन का प्रकाश तनुता का नियम याद करेंगे, ठीक। लगा लिया आपने टिक, लगा लिया, मुझे बताओ लगा लिया नहीं लगा लिया होगा। उसके बाद में विद्युत चुंबकीय विकिरण को याद करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लांक का विकिरण क्वांटम का सिद्धांत, इसको याद करेंगे। याद कर लेना, बता रहा हूं, फिर मुझसे मत कहना कि ये बुल निकल गया एग्जाम से, सारे इंपोर्टेंट बता रहा हूं, सौ परसेंट एग्जाम में बनेंगे, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉन्ड एनर्जी, बंध ऊर्जा जिसे कहते हैं, इसको याद करेंगे, ठीक। समझ में आ गया सभी को। ऊष्मीय अभिक्रिया याद करेंगे, ठीक है, थर्मल रिएक्शन, ठीक है। प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया को याद करेंगे, फोटोकेमिकल सीरीज या फोटोकेमिकल प्रोसेस जो भी आती है वो पूरा याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट। राउल्ट का नियम याद करेंगे, याद करिए। संपरासरण विलयन को याद करेंगे, प्रकाशीय वैद्युत प्रभाव को याद करेंगे, फोटो इफेक्टिव जो होता है, ठीक है, याद रखिए। ये आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन थे। बाकी फिजिक्स के जो भी छात्र हैं, Chemistry, जूलॉजी, बॉटनी के छात्र हैं, उनके Important question दे दूंगा, ठीक है। इस वीडियो को याद रखिए, आपको सारे बच्चों को शेयर करना है, आपके ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना है, ताकि वो वंचित ना रहे इस प्रॉब्लम कि उनके साथ क्या क्या याद करना है। तो मैंने जो आपको दिया है बस इतना याद कर लो, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। इतने याद कर लोगे आपको फेल करने वाला कोई नहीं है, बता रहा हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे, समझ रहे हैं मेरी बात को, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। फिर भी कोई इशू आता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। थैंक यू, लव यू सभी के लिए, बाय बाय, जय हिंद।